उनके माता पिता की चड्डी फटी हुई है, लेकिन आए दत्त modi, आए दत्त modi. घर में चूल्हे नहीं जल रहे हैं। क्या घर में चूल्हे नहीं जल रहे? वो कह रहे हैं कि 2014 के पहले फल नहीं देता था वृक्ष में, 2014 में ही फल दिया। 2014 से पहले भारत था ही नहीं, असली आज़ादी तो 2014 में मिला। तो क्या हमारे बाप दादाओं ने, हमारे पुरखों ने जो कुर्बानियां दी, क्या वो कुर्बानियां बेकार थी? लाला लाजपत राय, छोटू राम, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आज़ाद, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, तमाम आज़ादी के जो क्रांति वीर थे। और क्या 2014 से पहले जो अटल बिहारी वाजपेयी जी झंडा फहराते थे, वो क्या झूठी आज़ादी में गुलाम भारत में फहराते थे? तो अंधभक्तों का क्या है, ये गोबर को चमनप्राश समझ कर खाते, इसलिए उनके दिमाग में गुस्सा भरा है, उनकी तो बात ही मत करो।
modi जी कहते हैं 56 इंच का सीना है, किसानों के लिए बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, एमएसपी हम दे रहे हैं।
भाई साहब एक बात बता दो, प्रधानमंत्री modi जी का जन्म हुआ 1950 में, 17 साल में शादी की जसोदाबेन से, 18 साल में घर छोड़ दिया, 40 साल भीख मांग के खाया, तो कब ये गुफा में गया आप बताओ? कब बांग्लादेश की लड़ाई में गया? वो तो बादले से राडार को छिपा लेता है। चाहे नाला बह रहा था और उसमें उन्होंने एक स्टील की थाली लाई, उसको छेद किया और चूल्हे से जोड़ दिया। इतना बड़ा रिसर्च साइंटिस्ट जो नाला से खाना बनाता हो, चाय बेचता हो, उसके राज्य में 400 का सिलेंडर 1200 हो गया। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है देश का? हम बताओ ना।
तो कब तक किसान एमएसपी के लिए लाठियां खा के हकों की मांग करते रहेंगे?
नहीं, अब हम लाठी नहीं खाएंगे,
तो
अब हम लाठी खाएंगे नहीं, अब हम कान पकड़ के गद्दी से नीचे उतार देंगे। वक्त आ गया है, अब वक्त आ गया है देश के सभी वर्ग के लोगों को हमारे देश के किसान भाइयों का साथ देना। और अब जब भी चुनाव आएगा, देश की जनता ने देखा कि टूटी खाट फटा लंगोट, अब मर गया भाजपा को देकर वोट। सोचा था बनियान के ऊपर नई शर्ट आएगी, क्या पता था बाद में पतलून भी उतर जाएगी।
यो यूपी में क्यों नहीं गया आप लोगों ने?
है?
ये यूपी में क्यों नहीं गया ये सब फिर आप लोग
आपको पता है यूपी का? गए हो यूपी?
बताओ।
मैं पूछ रहा हूं भाई, आप पत्रकार हो कि आप भाजपा IT cell के हो?
हाँ गए हैं, गए नहीं गए हैं, यूपी गए, यूपी में तो योगी।
सो पता नहीं, मैं पूछ रहा हूं। यूपी में ब्राह्मण माँ बेटी को बुलडोजर चला के जिंदा जला दिया गया। आप गए थे खबर करने? आप गए थे कश्मीर में? जिन कश्मीरी पंडितों के नाम पर कश्मीर फाइल्स बनाई गई, उन कश्मीरी पंडितों के घर पर बुलडोजर चला दिए गए। आपने देखा महाराजा रंजीत सिंह का साम्राज्य था, वहां पंजाब की भाषा बोली जाती थी, पंजाबी, और उस भाषा को वहां से हटा दिया गया। आपने देखा, आप वही बात कह रहे हैं। ये देखिए, भारत को टुकड़े टुकड़े करने वाले लोग हैं। इनके बाप दादा नहीं चाहते थे कि देश आज़ाद हो। जब हमारे देश के लोग कश्मीर से कन्याकुमारी तक, गुजरात से लेकर अरुणाचल तक, आसाम तक, जब सब मिलकर जाति धर्म से ऊपर उठकर देश आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था, तो गोरे अंग्रेजों की नीति थी फूट डालो राज करो। इन गोरे अंग्रेजों के दलाल और मुखबिरों की नीति है फूट डालो, देश को लूट डालो, बगैर सजा के छूट डालो, और मौका मिले तो भाग डालो।